सिर्फ सरकार कभी नहीं लाती।
चलिए सीधे रुख कर लेते हैं इस वक्त हम झारखंड की राजधानी रांची। हमारे जी मीडिया संवाददाता और झारखंड के रेजिडेंट एडिटर मनीष मेहता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मनीष, स्वच्छता मिशन पार्ट टू की शुरुआत हो चुकी है, रांची में किस तरह की तस्वीरें देखने को मिल रही है, किस तरह का उत्साह?
अब बिल्कुल रांची की अगर हम बात करें तो यहाँ न सिर्फ मुख्यमंत्री बल्कि जो झारखंड कैबिनेट के जो कई बड़े चेहरे हैं, जो कैबिनेट के मिनिस्टर्स हैं, वो भी इस अभियान से जुड़ चुके हैं। इस वक्त हम आपको तस्वीरों में दिखाना चाहेंगे झारखंड के जो स्वास्थ्य मंत्री चंद्र चंद्रवंशी, शिक्षा मंत्री नीरा यादव, वो लोग भी इस कैंपेन से जुड़ चुकी हैं, वो लोग भी सफाई अभियान में जुड़ेंगी। साथ ही साथ बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष जो प्रदेश अध्यक्ष है दिनेशानंद गोस्वामी, वो भी यहाँ पर मौजूद है। एक एक करके क्विक रिएक्शन लेते हैं। मंत्री जी, अब रोज एक घंटा देना पड़ेगा, प्रधानमंत्री जी की अपील का कितना असर होगा आप लोगों पर?
देखिए, प्रधानमंत्री तो सचमुच पूछिए तो व्यक्ति नहीं शक्ति के रूप में वह यहाँ आए हैं और उनका जो हम लोग का निर्देश है, हम लोग एक एक घंटा का बहुत बराबर प्रयास कर रहे हैं कि सफाई अभियान चालू रहे और हम लोग साथ करें।
इस अपील को कैसे आप गांव-गांव तक ले जाएंगे, क्योंकि आप एजुकेशन मिनिस्टर भी हैं, कैसे इसको शिक्षा के जरिए जो है गांव तक पहुंचाएंगे आप?
पहले तो बहुत आभार व्यक्त करना चाहेंगे आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री जी के प्रति और हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी के प्रति कि उन्होंने एक ऐसी भावना को जागृत किया है जो कि जन आंदोलन का रूप ले चुका है। और जब कोई भी कार्य को हम जन आंदोलन का रूप देते हैं तो उसमें हमें सफलता मिलती है। हम जब स्कूलों में पढ़ते थे तो वहाँ पर एक घंटा हर एक सप्ताह का एक दिन जरूर रहता था जिसमें कि हम लोग सफाई करते थे। आज हम भले ही बच्चों से सफाई नहीं कराते हैं और उनको बुरी आदत हम लगा दे रहे हैं, लेकिन हमें लगता है कि हमें बचपन से ही बच्चों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करने की आवश्यकता है और हम अपने घर में करेंगे, अपने आसपास में करेंगे तो लोग उसको देख करके सीखेंगे। इसलिए हम लोग तो कंटिन्यू देने वाले हैं स्वच्छता के लिए। आप मीडिया भाई बंधु से भी आग्रह होगा कि आप लोग भी इसको ज्यादा से ज्यादा प्रचारित करें जिससे जनता को।
नहीं, जी मीडिया तो इस कैंपेन से पहले ही जुड़ चुका है मैम, लेकिन झारखंड की अगर हम बात करें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि सड़कों पर खुद मुख्यमंत्री भी उतर चुके हैं, आप लोग भी कैंपेन से जुड़े हुए हैं, तो ये सिर्फ एक दिन का शो नहीं बनकर के रह जाए, एक दिन का अभियान ना बनकर रह जाए, ये लंबे समय तक चले जैसे प्रधानमंत्री अपील कर रहे थे, इसके लिए क्या प्लान है?
नहीं देखिए, एक एक बात एक बात तो आप जानते होंगे कि जिस प्रकार आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने ये घोषणा किया, जन आंदोलन का रूप देने का काम किया, उस समय से आज यदि रेलवे में भी बैठ करके, ट्रेन में भी या रेलवे ट्रैक में भी लोग बैठ करके चना भी खाते हैं तो वो प्लास्टिक को चाहते हैं कि हम ऐसे जगह पे फेंके जहां पर कि गंदगी ना फैले। तो आज लोगों के ये भावना से जुड़ गया है और हमें लगता है कि जब हम जन आंदोलन का रूप देते हैं तो इसमें हमें सफलता मिलती है। हम सबको मिल करके इसे एक दिन का नहीं बल्कि कंटिन्यू करते रहें।
मंत्री जी, कैसे आगे ले जाएंगे?
हम लोग तो प्रया, प्रयासरत हैं और एक चीज मैं बता देना चाहता हूं, जब ही हमारे प्रधानमंत्री जी का शुरू से निर्देश दो।
उन्नीस सौ दो हजार चौदह से है, हम उसी दिन से लग गए हैं और हर एक जगह गांव गिराव और पूरे स्टेट में हम लोग लगे हुए हैं कि सफाई सफाई अभियान चालू हो। और सब हमारे मुख्यमंत्री जी भी पूरे देखिए, स्वास्थ्य विभाग है तो हमने आपको मैं बता देना चाहता हूं कि हर एक कस्बे, हर एक जिला में जितना भी हॉस्पिटल है, चाहे गांव है, सब जगह हम लोग सफाई अभियान चालू कर दिया है और सभी को निर्देश दिया है।
क्योंकि आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट विभाग है स्वास्थ्य विभाग।
कोई ऐसा व्यक्ति नहीं, चाहे जो सहिया हो, चाहे गांव के बच्चे हो, चाहे सबको हमने निर्देश दिया है कि सफाई अभियान से जुटे और हम भी जुटे हुए हैं।
बिल्कुल रश्मि, काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि झारखंड सरकार के रघुवर कैबिनेट के दो इंपॉर्टेंट मिनिस्टर हमारे साथ मौजूद हैं और तीसरी भी जो हमारे साथ जो है लुइस मरांडी जो कि कल्याण मंत्री है वो भी जुड़ चुकी है। मैम, क्योंकि आपके पास महिला एवं बाल विकास का भी विभाग है, शिक्षा और स्वास्थ्य मंत्री कह रहे हैं कि इसे हम घर घर तक ले जाएंगे, एक दिन का अभियान नहीं बनने देंगे बल्कि लंबे वक्त तक ये चले। आप क्या करेंगे?
आ, बिल्कुल मनीष जी, आपने सही कहा कि आज आ, जो अभी हम लोग सुबह से बैठे हुए थे, माननीय प्रधानमंत्री जी का उद्बोधन का लाभ हम सभी लोग भी लिए और देशवासियों ने भी लिया है। और कई सजेशन उनके सामने आया है या फिर किस तरीके से लोग अपने अपने क्षेत्रों में लोग काम कर रहे हैं, स्वच्छता से लोग कैसे जुड़ रहे हैं। चार साल पहले जो आज यह अभियान के रूप में हम लोग देख रहे हैं, घर घर, गांव-गांव तक, कस्बा कस्बा तक पहुंच रहा है, ये अभियान उस समय ऐसा नहीं था। और माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति निश्चित रूप से आ, मैं आभार व्यक्त करती हूं कि देशवासियों के मन में उन्होंने एक जागृति पैदा कर दिया है कि SwachhataHiSeva है और जब तक हम स्वच्छता के क्षेत्र में आगे काम नहीं करेंगे तो ना हम स्वस्थ हो सकते हैं, ना हमारा समाज स्वस्थ हो सकता है। आज के दिन में जिस तरह से हमारे दोनों मंत्रियों ने संकल्प लिया या फिर आपके सामने वचन दिया कि हर घर तक हम लोग स्वच्छता अभियान पहुंचाएंगे, मैं भी दोहराती हूं उसी वचन को, हर घर तक, हर टोला, हर मोहल्ला, बल्कि हम यह कहेंगे कि जो सुदूर ग्रामीणों में पहाड़ के ऊपर में हमारे पीवीटीजी लोग भी पर निवास करते हैं, स्लम एरिया में जो हमारे लोग निवास करते हैं, उस सब क्षेत्र को विशेष फोकस करने की आवश्यकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
जी दिनेशन जी, एक फाइनल कमेंट्स आपसे चाहेंगे क्योंकि मंत्री तो कह रहे हैं कि हम घर घर तक ले जाएंगे, संगठन में कैसे आपके कार्यकर्ता इस अभियान से जुड़ेंगे?
देखिए, स्वच्छता हम सब के जीवन का एक संकल्प है, एक व्रत है। हम पार्टी के कार्यकर्ता महात्मा गांधी जी के सपनों का भारत और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान का भारत बनाएंगे और बहुत ही जल्दी लोगों के सपने का एक स्वच्छ सुंदर भारत का निर्माण करेंगे और प्रतिदिन हम लोग स्वच्छता अभियान में लगेंगे। SwachhataHiSeva है, इस नारा को हम चरितार्थ करेंगे।
चलिए बिल्कुल रश्मि, आपने सुना झारखंड सरकार के जो तीन मंत्री है झारखंड कैबिनेट के, उनका की SwachhataHiSeva है और इस सेवा भाव के तहत इस पूरे अभियान को गांव-गांव तक ले जाया जाएगा। जी।
जी मनीष, एक और खास बात यह है कि जब हमने इस अभियान के बारे में जिक्र किया तो झारखंड के जो तमाम मंत्री हैं उन्होंने आगे आकर के कहा कि हर एक आम और खास को जुड़ने की अपील की इस अभियान से, विपक्ष से भी आह्वान किया, लेकिन विपक्ष के नेताओं ने विपक्ष की तरफ से कोई रुझान देखने को नहीं मिला, कोई रुचि देखने को नहीं मिली इस अभियान से जुड़ने की, इस कवायद से जुड़ने की।
देखिए, विपक्षी पार्टी के नेताओं की अगर हम बात करें तो उनका साफ कहना है कि ये महज एक फोटो सेशन कैंपेन चलाया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से और तमाम जो बीजेपी के नेता है महज वो फोटो खिंचवाने का काम कर रहे हैं और कुछ दिनों के बाद आप देखिएगा ये पूरा अभियान जो है वो फेल हो जाएगा। लेकिन जो बयानबाजी का जो दौर है, चाहे वो बीजेपी हो या फिर विपक्ष की तरफ से, वो दोनों एक दूसरे पर चला रहे हैं, लेकिन इस पूरे अभियान का जो मकसद है वो काफी ज्यादा पॉजिटिव है और यही वजह है कि लोग जुड़ रहे हैं। एक, एक और इंपॉर्टेंट बात यह है रश्मि, वो ये कि हमारे साथ जो आम जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं जो कि यहाँ पर आए हुए हैं इस अभियान से जुड़ने, उनसे एक क्विक रिएक्शन लेते हैं। आपके पार्टी के बड़े नेता मंत्री कह रहे हैं कि इस
बिल्कुल मनीष, हम देख रहे हैं कि एक सकारात्मक पहल है और सरकार की तरफ से सकारात्मक रवैया देखने को मिला है, तो उम्मीद की जानी चाहिए कि इसे सकारात्मक तरीके से ही लिया जाएगा और ये भावना आगे भी बढ़ेगी। SwachhataHiSeva है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मनीष, हमसे जुड़ने के लिए, तमाम लोगों से बातचीत करवाने।